अगर आप चाहते हैं कि आपकी balcony, terrace या गार्डन से आपको सब्जियों का और फलों का बहुत सारा हार्वेस्ट मिले, या फिर मिट्टी में नीमाटोड्स का प्रॉब्लम ख़त्म हो जाए, पौधों पर एफिड्स लगने बंद हो जाएं या बहुत सी तितलियां आए, तो गेंदा लगाइए। नमस्ते, आदाब और सत श्री अकाल। मैं हूं चेतना GetMyHarvest से। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूं कि सब बढ़िया है और अगर कुछ गड़बड़ है तो जल्दी से ठीक हो जाएगी। आज की वीडियो है marigold या गेंदा उगाने के बारे में और इसी वीडियो में लाइफ थीम है सेल्फ कॉन्फिडेंस यानी आत्मविश्वास। आज मैं आत्मविश्वास के बारे में भी बात करूंगी, तो वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं।
एक और बात तो मैं करना भूल ही गई, बहुत बार कमेंट्स आते हैं कि GetMyHarvest का WhatsApp CHANNEL कैसे ज्वाइन किया जाए। देखिए, चैनल को ज्वाइन आप कर सकते हैं फ्री में। ज्वाइन करने का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर दे दूंगी और इस वीडियो के पहले कमेंट में भी पिन कर दूंगी मैं WhatsApp CHANNEL का लिंक। ज्वाइन कीजिए गार्डनिंग टिप्स के लिए, बिहाइंड द सीन वीडियोस के लिए, कोई लिंक्स चाहिए आपको गार्डनिंग प्रोडक्ट्स के, वो भी वहाँ मिल जाएंगे। अभी ये देखिए, ये पौधा कितना हेल्दी है, गेंदे का पौधा, फूल भी बहुत बढ़िया से आए हैं। अब जान लेते हैं कि गेंदे को उगाते कैसे हैं। गेंदे को उगाने का सबसे बढ़िया तरीका है बीज से उगाइए। ये एक gende ka phool है। आप पूजा में इस्तेमाल किए हुए फूल या सेहरे में बने हुए बंधे हुए फूलों को भी सुखा सकते हैं। ये काले वाले जो हैं ये गेंदे के बीज हैं। अभी ये फूल अच्छी तरह से सूखा भी नहीं था, फिर भी इसके बीज जो हैं मैंने बो दिए। कंटेनर में कोकोपीट लिया, बीज को स्प्रिंकल किया, बीज के ऊपर भी ज़रा ज़रा सा कोकोपीट डाल दिया, बस एक पतला सा लेयर, ताकि जो बीज हैं वो थोड़े थोड़े से ढक जाएं। बीज अंकुरन के बारे में और जानकारी लेना चाहते हैं, कौन से बीज कैसे बोने चाहिए, तो ऊपर वीडियो का लिंक आ रहा है, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगी। उसमें मैंने सब्जियों और फूलों के बीज के बारे में बहुत सी जानकारी दी है। आप देखेंगे पाँच दिन में गेंदे जो हैं अंकुरित हो जाएंगे। ये है पंद्रह दिन की ग्रोथ। इसमें मैंने थोड़ी थिनिंग भी की, कुछ अंकुर ऐसे थे जो इतने तंदुरुस्त नहीं थे, स्वस्थ नहीं थे, उन्हें निकाल दिया और कुछ उल्टी सीधी घास आ गई थी, बूटियां आ गई थी, वो भी निकाल दी। देखिए गेंदे के सीडलिंग्स कितने हेल्दी हैं और मुझसे तो इंतज़ार नहीं हो रहा क्योंकि मैं इन्हें बड़े गमले में ट्रांसफ़र करना चाहती हूँ जल्दी से जल्दी। मैंने बड़े गमले में कैसे ट्रांसफ़र किया और सॉइल मिक्स क्या था वो सब जानने के लिए शॉर्ट वीडियो डाला है मैंने, अभी रिलीज़ हुआ है, ऊपर लिंक आ रहा है, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगी।
मुझसे अक्सर ये सवाल पूछा जाता है कि गेंदे के पौधे पर फूल नहीं आ रहे, पत्तियां आती जा रही हैं, पौधा भर गया है, बड़ा हो गया है, लेकिन फूल नहीं आ रहे। इसके दो कारण हो सकते हैं। पहला कारण, आपने उसे ज़रूरत से ज़्यादा खाद दे दी है। गेंदे के पौधे को ज़्यादा खाद नहीं चाहिए। दूसरा कारण, आपने पौधे को ऐसी जगह रखा है जहाँ धूप नहीं आती या बहुत कम धूप आती है, तो क्या होगा, पौधा जो है पत्तियाँ बनाता जाएगा और फूल नहीं आएंगे। खाद में देना क्या है अभी दिखाती हूँ। ये देखो, मैंने यहाँ रखा भी है आपके लिए।
सरसों की खली, अब ये जो इतनी सरसों की खली है ये तीन बड़े गमलों में जाने वाली है गेंदे के। और दूसरी चीज कॉम्पोस्ट टी, ये जो कॉम्पोस्ट को पानी में घोलकर एक चाय बनती है उसे कॉम्पोस्ट टी कहते हैं। ये दूसरी चीज़ है जो आप दे सकते हैं और हर महीने आपको ये थोड़ा-थोड़ा देना है। अब ये कॉम्पोस्ट टी जो है ये पूरे terrace garden के लिए जो है सफिशेंट है मेरे लिए, क्योंकि मुझे इसमें इसे पानी में मिक्स करना है और फिर सभी गमलों में डालना है, तो गेंदे को ज़्यादा खाद नहीं देनी।
अब इस वीडियो के लाइफ थीम के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहला तरीका आत्मविश्वास या सेल्फ कॉन्फिडेंस को बढ़ाने का या बरकरार रखने का है कि नेगेटिव सेल्फ टॉक से दूर रहना है। मतलब जो हम खुद से बात करते हैं ना, जो कि हर वक्त करते रहते हैं, वो सकारात्मक करनी है, नेगेटिव नहीं करनी है, पॉजिटिव करनी है। खुद से ये कहने की बजाय कि भैया ये तुमसे नहीं होगा या ये तुम्हारे बस की चीज़ नहीं, ये कहिए कि हाँ मैं ये कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। अब जान लेते हैं कि गेंदे के पौधे को पानी देने का सबसे बढ़िया तरीका क्या है। वो है बॉटम वाटरिंग। नीचे से पानी देना चाहिए। क्यों? क्योंकि ऊपर से पत्तियां खराब हो जाती हैं, फंगस लग जाती है, रूट रॉट हो जाता है, तो इस तरीके से पौधा जो है वो स्वस्थ रहता है। जो भी मेरा वीडियो इस वक्त तक देख रहा है, मेरी तहे दिल से प्रार्थना है कि आपकी लाइफ में शांति, सुख और समृद्धि बनी रहे। ये मैसेज आपने अभी सुना है तो नीचे कमेंट्स में नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल या आपका ग्रीट करने का जो भी तरीका है वो ज़रूर लिखिए। जब गेंदे का पौधा गमले में अच्छी तरह से जम जाए और बड़ा होना शुरू हो जाए तो ड्राइड ग्रास क्लिपिंग्स यानी सूखी हुई घास जो है पौधे के आसपास डालिए। बहुत से फ़ायदे हैं। पहला, मिट्टी जल्दी नहीं सूखेगी। दूसरा, वीड्स नहीं आएंगे। तीसरा, कैल्शियम, पोटेशियम, कार्बन मिलता जाएगा पौधों को। ये बहुत स्पेशल टिप था अच्छे बड़े-बड़े गेंदे लेने के लिए। यहाँ हैंगिंग बास्केट्स में भी मैंने गेंदा लगाया है। आत्मविश्वास बढ़ाने का दूसरा तरीका है गलतियों से नहीं डरना। अपना बेस्ट दीजिए, गलतियां होंगी। बहुत से लोग कुछ काम ही नहीं करते, बस वो पूरा टाइम खुद को सही साबित करने में लगे रहते हैं। सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाने का तीसरा तरीका है खुद पर काम करना। किसी भी चीज़ के लिए अच्छी तरह से तैयारी करना, क्योंकि जब आपने तैयारी की होगी तो आप ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होंगे, आपका सक्सेस हासिल करने का चांस बढ़ जाएगा। अब बात कर लेते हैं गेंदे के पौधे की रोशनी यानी सनलाइट की रिक्वायरमेंट्स के बारे में। गेंदे के पौधे को कम से कम छः घंटे की धूप चाहिए, तभी फूलों का साइज जो है इतना बड़ा-बड़ा और मज़ेदार होगा। अब हम आ गए हैं GetMyHarvest के हर्ब गार्डन में। क्या बात कर रहे हो, आपने GetMyHarvest का हर्ब गार्डन नहीं देखा?
ऊपर वीडियो का लिंक आ रहा है, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दूंगी, आप देख लीजिए। और इस वीडियो को ज़रा फटाफट से लाइक कर दीजिए, एक सेकंड लगता है। ये भी सोच लीजिए कि ये वीडियो किन किन ग्रुप्स में फॉरवर्ड करना है। ये गेंदे के पौधे को आपको करना है पिंच, इस तरह से। क्या होगा, बहुत सी टहनियाँ आ जाएंगी, ज़्यादा टहनियाँ आएंगी तो मतलब ज़्यादा फूल आएंगे, पौधा घना हो जाएगा। सेल्फ कॉन्फिडेंस यानी आत्मविश्वास को बढ़ाने का चौथा तरीका है ऐसे लोगों के आसपास रहना या ऐसे सोशल मीडिया अकाउंट्स को फॉलो या सब्सक्राइब करना जिन्हें देखने के बाद आपको एक अच्छी फीलिंग आती है, आप सकारात्मकता की ओर बढ़ पाते हैं। पांचवा और आखिरी तरीका है विनम्र रहिए यानी हम्बल रहिए, नहीं तो सेल्फ कॉन्फिडेंस कब ओवर कॉन्फिडेंस में, एरोगेंस में, अहंकार में बदल जाएगा पता भी नहीं चलेगा। यहाँ GetMyHarvest गार्डन की क्यारी में भी एक लाइन में गेंदे लगाए हैं मैंने। अगर आपके गेंदे के पौधे को घोंगे या स्लग्स खा रहे हैं या स्पाइडर माइट्स का प्रॉब्लम है तो पौधे के आसपास जो है अंडे के छिलके डाल दीजिए या कॉफ़ी का पाउडर छिड़क दीजिए। ये स्मेल जो है इन कीड़ों को पसंद नहीं है। वैसे गेंदे को कीड़ा बहुत आसानी से नहीं लगता।
तो चलिए वीडियो का एंड होने वाला है और आपसे यही कहना चाहती हूँ कि जीवन में सफलता हासिल करने के लिए पहले आपको अपना आत्मविश्वास स्थापित करने की ज़रूरत है। सेल्फ कॉन्फिडेंस होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपका कोई साथ नहीं देता है तो आपको गम नहीं करना चाहिए, क्योंकि खुद से बेहतर कोई हमसफर नहीं होता। आप अकेले चलने की हिम्मत तो कीजिए, भगवान हजारों रास्ते खोलने को तैयार है। ये गेंदे वाला वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट्स में लिखकर बताइए। गेंदे के बीज कहाँ से ऑर्डर किए जा सकते हैं उसका लिंक मैं अपने WhatsApp CHANNEL में भी दूंगी। आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए, नीचे लिंक दूंगी, नहीं तो कमेंट कीजिए, कमेंट के अंदर भी मैं आपको लिंक दे सकती हूँ। अपना बहुत सारा ध्यान रखिए, GetMyHarvest के साथ बने रहिए। मैं आपको मिलने वाली हूँ अगले हफ्ते अपने नए वीडियो के साथ।